जावा सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम प्रोग्राम बना रहे हैं जिसमें हम कोई भी नंबर इनपुट करेंगे। उसके बाद इनपुट किए गए नंबर को हम चेक करेंगे कि वो नंबर अपना पॉजिटिव नंबर है या फिर नेगेटिव नंबर। यही सिंपल सा काम करेंगे। तो प्रोग्राम लिखने से पहले हम आपको रिक्वायरमेंट समझा दे रहे हैं जो कि आपके लिए समझना ज़रूरी है। सबसे पहले तो आपको नंबर इनपुट करना होगा। कंसीडर करो आपने नंबर इनपुट किया जो कि ज़ीरो से ग्रेटर है, तब आपको क्या मिलना चाहिए अपने आउटपुट में? पॉजिटिव नंबर। ये आउटपुट आना चाहिए, पॉजिटिव नंबर। सेकेंड कंडीशन क्या होगा आपके सामने? मान लीजिए आपने कोई ऐसा नंबर इनपुट कर दिया जो ज़ीरो से छोटा है, लेस देन ज़ीरो, तब आपको क्या आउटपुट आना चाहिए? आउटपुट आना चाहिए नेगेटिव नंबर। ठीक है, यही सिंपल सा है। अभी लास्ट एक और कंडीशन ये बचता है कि मान लीजिए आपने नंबर इनपुट कर दिया ज़ीरो, तो इस केस में आपको क्या मैसेज आना चाहिए? इस केस में आपको मैसेज आना चाहिए नाइदर पॉजिटिव, क्योंकि ज़ीरो ना ही पॉजिटिव है नोर नेगेटिव। ज़ीरो को ना आप पॉजिटिव बोल सकते हो ना ही नेगेटिव बोल सकते हो, ये मिडिल में होता है, दोनों के लिए काम करता है अपने अपने कंडीशन पे। तो अभी देखिए हमारे पास कितना कंडीशन है, हमारे पास तीन कंडीशन है। तो इसी तीन कंडीशन के लिए चलिए हम प्रोग्राम बना रहे हैं। सबसे पहले एक क्लास बना ले रहे हैं चेक नाम का, और ये हो गया मेन मेथड। अभी वेरिएबल्स का रिक्वायरमेंट समझो। तो यहाँ रिक्वायरमेंट में मैंने आपको क्या कहा कि आपको एक नंबर इनपुट करना होगा। जब एक ही नंबर इनपुट करना होगा और उसी को चेक करना है कि वो नंबर पॉजिटिव, नेगेटिव या फिर ज़ीरो है, तो उसी एक नंबर के लिए हम एक वेरिएबल यहाँ पे बना रहे हैं इंटीजर टाइप का, एन नाम का। इसी एन वेरिएबल में हम नंबर को इनपुट करेंगे। तो अभी यहाँ से मैसेज पास कर रहे हैं system dot out dot print, और यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, यहाँ पे लिख रहे हैं एंटर एनी नंबर। कोई भी नंबर आप इनपुट करिए और आप चेक कर सकते हो वो पॉजिटिव, नेगेटिव या फिर ज़ीरो है। देखो प्रोग्राम में अगर आपने वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट को पकड़ लिया है और रिक्वायरमेंट को समझ गए हैं तो आप प्रोग्राम बहुत ही आसानी से डिज़ाइन कर सकते हैं अपने हिसाब से। अभी वेरिएबल एन में वैल्यू इनपुट करनी है तो स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। रन टाइम में वैल्यू इनपुट करने के लिए इस क्लास को हम यूज़ करते हैं। ऑब्जेक्ट रेफरेंस का नेम आर, न्यू कीवर्ड से ऑब्जेक्ट बना रहे, न्यू स्कैनर। यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे सिस्टम डॉट इन। ऑब्जेक्ट बन गया है स्कैनर क्लास का। अभी वेरिएबल एन में वैल्यू इनपुट कर दे रहे हैं, तो नेक्स्ट इंट मेथड यूज़ कर रहे हैं स्कैनर क्लास का इंटीजर वैल्यू इनपुट करने के लिए।
तो स्कैनर का मेथड उसी के रेफरेंस से कॉल करा, वैल्यू को स्टोर करा दे रहे अपने वेरिएबल एन में, क्योंकि हमें उसी में स्टोर करानी थी वैल्यू। वैल्यू स्टोर हो गया है एन वेरिएबल में। अभी स्कैनर क्लास के पैकेज को इंपोर्ट कर ले रहे, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास के जस्ट ऊपर लिखो import Java dot util dot scanner. Java dot util का मतलब क्या है कि जावा का यूटिल पैकेज में अपना स्कैनर क्लास है, बस इतना ही मतलब है। नंबर इनपुट हो गया है, अभी हमें कंडीशन देनी है। तो कंडीशन के लिए यहाँ पे हम if else if statement use कर रहे हैं। तो सबसे पहले सिंटैक्स डिजाइन कर ले रहे हैं। हमारे पास कितना कंडीशन है, तीन कंडीशन है। तो ये हो गया अपना एक कंडीशन। अभी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एल्स if का एक और ब्लॉक बना रहे हैं। ये हो गया अपना सेकंड कंडीशन, और लास्ट कंडीशन के लिए ये अपना लास्ट में एल्स काम करेगा। आपके पास जितना कंडीशन होगा आप उतने के लिए ही यहाँ पे सिंटैक्स डिज़ाइन करिएगा। और कोई भी प्रोग्राम बनाने से पहले कोशिश करिए इस तरह से सिंटैक्स लिख लेने का, जो कि आपके लिए बहुत मददफुल होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या कर रहे हैं अभी, सबसे पहला कंडीशन क्या है, यहाँ देखो एन ग्रेटर देन जीरो, इसी को यहाँ से कॉपी करा हमने और यहाँ पे पेस्ट करा, ये कंडीशन हो गया अपना। तो इस कंडीशन के लिए आउटपुट आपको क्या मिलना चाहिए, आउटपुट आपको मिलना चाहिए पॉजिटिव नंबर। तो यहाँ पे लिख दो अपने आउटपुट वाले स्टेटमेंट में system dot out dot print और यहाँ डबल कोट्स में मैसेज पास कर दो, वही सेम मैसेज पॉजिटिव नंबर। ये अपना हो गया एक कंडीशन। सेकंड कंडीशन देखो क्या है, अगर नंबर लेस देन ज़ीरो होता है तब नेगेटिव नंबर आउटपुट आना चाहिए। तो यहाँ पे सेकंड कंडीशन डाल दो और इस सेम चीज़ को यहाँ से उठा के अपने इस ब्लॉक के अंदर लिख दो और यहाँ पे बस नेगेटिव मैसेज लगा दो। ये हो गया अपना सेकंड कंडीशन। थर्ड कंडीशन क्या है, अगर मान लीजिए हमने नंबर इनपुट कर दिया ज़ीरो, तो ज़ीरो के लिए आउटपुट आना चाहिए नाइदर पॉजिटिव नोर नेगेटिव। तो जब दो कंडीशन हमने सेट कर दिया तो अब इस दोनों कंडीशन के बाद एक ही नंबर बचता है ज़ीरो। तो जब एक ही नंबर बचता है तो उस नंबर को एल्स ब्लॉक में अपने आप हमारा कंपाइलर कंसिडर कर लेगा और यहाँ पे क्या कर दे रहे, सीधा लिख दे रहे नाइदर पॉजिटिव नोर नेगेटिव नंबर। हो गया अपना प्रोग्राम रेडी है। सबसे पहले इसे थोड़ा सा मिनिमाइज कर रहे हैं, आप देख सको। अभी इसे हम सेव कर ले रहे हैं किसी भी एक पर्टिकुलर लोकेशन पे, ठीक है। देखिए ये प्रीवियस प्रोग्राम के हमारे नाम से सेव है कन्वर्ट डॉट जावा, तो मैं इसे यहाँ पे सेव एज कर रहा हूँ क्योंकि हमने अर्लियर प्रोग्राम में जो किया था मैंने उसे नेम को हटाया नहीं था। अपने क्लास का नेम है चेक, डॉट जावा। अभी देखो चेक डॉट जावा नाम से अपना प्रोग्राम डेस्कटॉप लोकेशन पे सेव हुआ है। कंपाइल और रन करने के लिए कमांड प्रॉम्प्ट हमने ओपन कर लिया है। सबसे पहले डेस्कटॉप लोकेशन पे हम जा रहे हैं, सी डी डेस्कटॉप। अभी डेस्कटॉप पे आ गए हैं। कंपाइल करने के लिए लिख रहे हैं जावा सी, मतलब जावा कंपाइलर, क्लास का नेम है अपने check dot Java. Enter press करा, देखिए प्रोग्राम कंपाइल हो गया है। अब इसे रन करने के लिए आप क्या करिए, जावा लिखिए और अपने क्लास का नेम, एंटर एनी नंबर। इस मैसेज को आप थोड़ा ध्यान से देखिए, ये वही मैसेज है जो मैंने यहाँ से पास किया है। अगर मैं एक नंबर इनपुट कर दूँ, कंसीडर करिए मैंने इनपुट कर दिया ट्वेंटी, आउटपुट देखिए पॉजिटिव नंबर, ये आउटपुट प्रिंट हो चुका है। तो ये कैसे प्रिंट हो रहा है, ड्राई रन कर देते हैं। सबसे पहले तो मैंने इस n के लिए क्या नंबर इनपुट करा, n के लिए नंबर इनपुट करा मैंने ट्वेंटी। अभी यहाँ पे आप कंडीशन देखो, क्या अपना ट्वेंटी ग्रेटर देन ज़ीरो है, कंडीशन ट्रू हो गया। जैसे ही कंडीशन ट्रू हुआ, इस इफ़ के अंदर में जो स्टेटमेंट लिखा था पॉजिटिव नंबर, वो आउटपुट स्क्रीन में प्रिंट हुआ था। अभी अगर प्रोग्राम को हम फिर से रन करें, एक नंबर इनपुट कर दे रहा हूँ मैं जैसे ज़ीरो, देखिए नाइदर पॉजिटिव नोर नेगेटिव। इसके लिए भी आप कंडीशन देखो क्या होगा। अभी इस n के लिए मैंने नंबर इनपुट करा ज़ीरो, तो अभी कंडीशन देखेगा कंपाइलर, क्या ज़ीरो ग्रेटर देन ज़ीरो है, यहाँ पे देखो कंडीशन फॉल्स हो गया। अभी यहाँ पे आएगा चेक करने के लिए इस एल्स के पास, अब देखेगा ज़ीरो लेस देन ज़ीरो है क्या, यहाँ पे भी देखो अपना कंडीशन फॉल्स है, क्योंकि ज़ीरो ज़ीरो से ही छोटा कैसे हो सकता है, एकदम फॉल्स है, तभी एल्स में जंप करेंगे। इसमें कंडीशन देखेगा, इसके लिए सिर्फ ज़ीरो ही बचा है, क्योंकि ज़ीरो को छोड़ के बाकी जितने भी नंबर है वो तो इसके अंदर आ गए। तो यहाँ पे देखिए ये वाला आउटपुट आ गया, नाइदर पॉजिटिव नोर नेगेटिव। अगर आप नेगेटिव के लिए भी चेक करना चाहते हो तो कर सकते हो, जैसे माइनस टेन। अभी देखो नेगेटिव नंबर आया है, तो इसे भी आप उसी तरह से ड्राई रन कर सकते हो यहाँ पे फिट करके। तो इस प्रोग्राम में मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप अपने किसी भी नंबर को इनपुट करके चेक कर सकते हो कि वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव। तो आप भी कोई भी प्रोग्राम बनाए तो रिक्वायरमेंट को समझे, वेरिएबल्स को ले पहले, फिर प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करें। वीडियो पसंद आया हो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं SUBSCRIBE कर लीजिए।